है अलो बच्चा लगो कैसे हो बढ़ियां चलिए मेरा नाम है अलके सर्फ फ्रॉम अरदी क्लासे सीटी एम अधवार दोस्तों आज हम 11 साइंस इंग्लिश मीडियों वाले बच्चों के लिए फिजिक्स में जो चैप्टर नमबर 11 है उसका लेक्चर नमबर 6 लेके आया है दो स्तार्ट करें हम ताल्यों के साथ डंटन डंड। अमिता बच्चंजर, देवयों, सजनो का नाम नहीं दूगा मैं आपको हम पढ़ेंगे ओ ठोपिक तो आपको ख्याल आएका कि मैं क्या बोला चाहरा हूं मैं क्या बोल रहा हूं हूं बात ऐसी है इस एक वैसल में भाटर है पालट पर और दूसारे वैसल में भी बाटर है क्या है बाटर तर देखक cartoon पता घज जञ नहीं है फिर इम को पता चल रहा है कि इसमें परटर ज्यादा है कि जुन में फटर दोस्तो री है दोस्तो तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ, material same, same है सर, कोई बात नहीं सर, material same है, अब दूस्तों, ये दोनों वेसल में water है, मुझे उसको गरम करना है, गरम करना है, gas के दो burner होते हैं, उस पे ही रख रहा हूँ, एक में ज़्यादा पानी एक तपेली में, एक तपेली में कम पानी, ऐसे रख रहा हूँ, और burner से same gas applied कर रहा हूँ, मतलब same heat दे रहा हूँ, same heat दे रहा हूँ, दोनों से, ठीक है, चला, इसका temperature मुझे 20 degree Celsius जितना बढ़ाना है, और इसका temperature भी 20 degree Celsius जितना बढ़ाना है, क्या बात है सर्थ, मतलब temperature में change भी same करना है, temperature में change भी same करना है, heat source भी same है, लेकिन जो mass है, वो different है, mass है वो different है दोस्तों, mass difference है, यह तकलिए पहले है दोस्तों, अब start करता हूँ, बात है अपनी इस chapter के regarding में, आपको क्या लगता है दोस्तों, किसको मुझे ज्यादा, किसको मुझे ज्यादा heat देना पड़ेगा, एक में प्लर तो नहीं हो रहा है न, एक में प्लर नहीं हो रहा है न, है ऐसे ओके ओकर बस एकदम first class देख रहें जाएंड़ करते हैं चल आई ठीक़ है तो डेल्टा टीज में दोनों का tq पानी यह दोनों में तो देख के पता लगता है डेख के पता लगता है ज़र से मीट दे रहा हूं दोनों को तो जल्दी कौन गरम हो जाएगा सरी ये लेड़ गरम कौन होगा सरी ये टाइम ज्यादा लेगा क्यों सर इसके पास बल्क ज्यादा है एमाउंट ज्यादा है तो मैं लिख सकता हूं दोस्तों लिख सकता हूं दोस्तों कि ये कि देरी से गरम होगा ऐसा हम लिख सकते हैं देरी से गरम होगा मतलब की temperature बढ़ने में time ज्यादा लेगा time ज्यादा लेगा मतलब की ज्यादा time तक heat देना पड़ेगा सर देखो इसका temperature 20 degree Celsius करना है मतलब की मान लो 30 है और मुझे 50 करना है 30 है और मुझे 50 करना है तो यह 5 मिट में खेल खतम हो जाएगा मान ले और इसका भी 30 करना है लेगिन क्या यह 5 मिट में गरम हो जाएगा इसका temperature 50 हो जाएगा 30 से 50 हो जाएगा 20 जितना difference आपाएगा नहीं आपाएगा यह 8 मिनिट या 10 मिट के बाद पूरा temperature उसका 20 जितना बढ़ेगा हाया नसहाँ बोल तो बोल सकता हूँ दोस्तोँ हीट है ज्यादा देन पौड़ेगा हीट ज्यादा देना पड़ेगा मतलब की यह ज्यादा समय तकně अब्जॉब करेगा कूरत यह ज्यादा लात बाते बोल रहा हूं हुआ जाना हम मतलब कि हीट एब जॉब करना हीट एबसॉब करना किस पेAlexis Paterson हैर मास पर डिपेड़न एंदूस्तो स्टमास्टेव्च पर डिकले street नहीं आप एच्छल दूसरा लॉजिक दोडाता हुआ दूसरा लोजिक दोड़ाते हैं फटाफट करेंगे हम थोड़ा स्पीड में जाएंगे दोस्तों आई ये केमेस्ट्री पोर्शन है लेकिन दोस्तों एजा निजमना पिजिक्स वाल है सर है केमेस्ट्री पोर्शन रिसर्च मार के आया हूं पूरा टेंचन नहीं लेना बहुत करेंगे हैं लिए अए कि इमांदारी से बोलना इसको सेम्हांट का हिन अब इसका तेंपरेचर मुझे 20C appropriate बढ़ाना है और इसका तेंपरेचर मुझे 40डिकर्व सिस्कित बढ़ाना है तो बोलिए बोलिए दोस्तों फटाफट फटाफट के लेट कौन गरम होगा लेट कौन गरम होगा मतलब की हीट किसको ज्यादा टाइम तक देना पड़ेगा इसको सेम मट्रियल है सेम अमाउंट का है मास सेम है तो और इसका टेमपरेजर 40 14 degrees Celsius तक ले जाना है तो यह मातलों 5 मिट में cover कर लेगा तो दोस्तों इसको 10-12 मिट लगेंगे cover करने में 40 degrees Celsius तक कोंटने में मतलब इसको 10-12 मिनट देते रहेना पड़ेगा इस पानी को समध रहे है तो समध रहें तो दोस्तों मैं बोल सकता हूं मैं क्या यह बोल सकता हूँ कि mass same material same ठीक है material same दोस्तो change in temperature same नहीं है तो क्या होगा तो क्या होगा दोस्तो इसको heat जदा देना पड़ेगा मतलब यह heat जदा समय तक absorb करेगा मतलब heat जदा heat absorb करेगा बोलो हा या नदोस्तो तो heat absorb जदा क्यों किया इसने क्योंकि इसका temperature जदा बढ़ाना है तो मैं कहीं बोल सकता हूँ दोस्तो heat absorption RR musician heat absorb करेगा नहीं करेगा वह दोस्तों temperature के difference पर करsz देल्टटीश में डिपेंड है टी के दूस्तों तीसरी बात थीसरी बात स्वीड में पताएंगी पर यह एक में पानी है एक में बाटर है एक में आईल है मास सेम है दोनों का बलक सेम है ठीक है मास सेम सेम टेमपरेचर भी मुझे दोनों का 20 डिग्री सेल्सिस जितना ही बढ़ाना है टेमपरेचर में टेमपरेचर में टेमने है ठीक लेकिन अपकी बारiert मесть को अलगर सेम तो भी दोस्तों आपको मैं बता दो मैं सब्सक्राइब का एक गेस स्टाइब redor यहां वर्न पानी रख कर दो reflecting पर चांद ग्रम हो पर जल्पावट गजाएगा दोस्ट्ट्ट पानी को ज्यादा देगा ईट टेक्स तो दोस्तो इसका लिए ज्यादा एब्जॉब करेगा उसका मतलब आप ये बूलना चाहते हो कि जो हीट एब्जॉब्शन है हीट एब्जॉब है वो मट्रियल पे भी डिपेंड करता है मट्रियल पे डिपेंड करता है ठेक है बूल समझना आ रहा है क्लियर हो रही है बाते चला आजा दोस्त मैं ऐसे एक नॉर्मल बात करता हूँ बहुत इजी बात करता हूँ मतलब ये हुआ कि यदि मास ज्यादा है इसका तो इसको गरम करने के लिए इसको गरम करने के लिए इसका मास ज्यादा है तो इसको गरम करने के लिए ज्यादा हीट एब्सॉब करेगा ज्यादा हीट देना पड़ेगा तो उसी साब से उल्टा सोच इसको ठंडा करना हो तो 20 डिग्री सेलसेश जितना ठंडा करना हो तो दोस्तों, तो उसके पास से मुझे ज्यादा heat ले लेना पड़ेगा, बात क्लियर हो रही है, बात क्लियर हो रही है, फिर से एक बार, फिर से एक बार, दोस्तों, मुझे इसको गरम करना है, 20 degree Celsius जितना temperature बढ़ाना है, 20 degree Celsius करना नहीं है, उसको बढ़ाना है, जैसे कि 30 है त अभी दोस्तो इसको मुझे 20डीदीक्री इतना कम उर्फ करवूंगर 過來 ictions तो इससे हीट मुझे ज्यादा लेना पाड़े का ज्यादा लेना पाड़ेगा तब यहें 20डीदीक्रीदीक्री सेल्फेतना कम होगा समहच में आरहे ठीक कि इसमें भी दोस्तो कि इसमें heat ज्यादा देना पड़ेगा कि तेमपेरेंचर ज्यादा बढ़ाना है तो इसको जितना ज्यादा heat absorb किया अब मालो मैं तेमपेरेंचर 40 दिटरेसल्सक् exploded इतना कम करता हूं तो सब्सक्रेटेम क्ये तक यह समय तो श्यदूटेट Där intro जितना कम करना हो और ओयल का भी कम करना हो तो दोनों में से किस में से हीट ज्यादा निकालना पड़ेगा तो दोस्तों एक्चुली में क्या होता है किसी भी सब्स्टेंस की सब्स्टेंस की हीट एब्जॉब करने की या हीट का एमिशन करने की ओकाद को ही या कापसिटी को या ताकात को ताकत को क्या बोलते हैं दोस्तों हीट कापसिटी बोलते हैं क्या बोलते हैं हीट कापसिटी बोलते हैं क्या बोलते हैं हीट कापसिटी दोस्तों ये बात है दोस्तों हीट यान है तो सब्सक्राइब लेगे जूता उता ठीक है दूस चला जाए एक नर्मल सी बात करूंगा आपके सथ नर्मल सी बात करूंगा ये मेरे पास ये मैंने लिक्वेड की बात की अब मैं सॉलीड की बात करता हूं देखिए यह मेरे पास एक चलो यह सन है नाट माई सन नाट माई सन रन्विचेस सेंग इस आम टोकिन बाउट दादा और मैंने यहां पे दूप में एक स्टील का प्लेट रखा है और एक वूडन प्लेट रखा है आप बताएए दोस्तों फटापड कौन गरम हो जाएगा या फटापड गरम हो जाएगा यह थोड़ा देरी से गरम होगा मतलब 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 की दोस्तों यह भूडन है ना वूड़ जो वूड़ का मैंने प्लेट लिया है वह हीट को ज्यादा एब्सॉप कर रहा है इसके लिए इसके टेमपरेचर में कम इंक्रेमेंट हो रहा है समझ म ठीक है अब नॉर्मल जैसे बात करूँ कि आप सब उस बात है आप पानी में चलना पसंद करोगे या सैंड पे चलो बोलो रेती पे किस पे चलना पसंद करोगे दूप पढ़ रही है टेमपरेचर बहुत हाई है तब रसे सरब पानी में सर पानी में रहना दुना सर एना क् पानी का दो जीट कैपसिटी ज्यादा है तो हीट एब्जॉब कर लेता है इसलिए उसका टैंप्रेचर थोड़ा देरी से बढ़ता है और दोस्तों जब की सेंड है वो उसका हीट कैपसिटी ज्यादा नहीं है इतना हीट एब्जॉब नहीं कर पाती है तो गरम हो जाती है रह तो इसके पास जाएगा, इसके पास जाएगा हीट, ज्यादा से कम temperature के तरब, simple हैना, हीट का तो लेना देना क्यों होता है,寸मझ में आरहा है, temperature difference के कारण होता है, वो तो याद है न आपको, ठीके, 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 बोलो, clear ओर यह बाते, एक बास screenshot ले और गजब समझाता ओके दोस्तों ओके स्क्रीन शोट ले लिया है चला आजा दोस्तों तो फाइनली दोस्तों जो हीट कापासिटी है हीट कापासिटी है उसको बुक में जो हीट कापासिटी उसको बुक में कुछ ऐसे लिखा गया है कि kisie substance का temperature में यूनिट जितना delta t जितना चेंज करने के लिए उसको जो हीट देना पड़ेगा उसको हीट कापासिटी बोलते हैं डेफिनेशन क्या होगा दोस्तों हीट रिकवायर टू चेंज इन टैंप्रेचर इस कॉल्ड हीट कपासिटी ठीक है और दूसरों दूसरा डेफिनेशन होगा रेशियो ऑफ हीट रिकवायर एंड चेंज इन टैंप्रेचर रेशियो ऑफ हीट रिकवायर एंड चेंज इन टैंप्रेचर चेंज इन टैंप्रेचर ठीक है यह अच्छी का फार्मूले हो गए फार्मूले हो गए यह डेफिनेशन डेफिनेशन हो गए हो गए सर यूनिट क्या आएगा भया यह मंभई नगरिया तू देख बबूगा जूल पर क्यालविन और मैं सब रिसकते हैं जूल पर सेल्सियस है चेंज इन टैपरेचर है उसको सेल्सियस है क्यालविन लिखो कोई फरक नहीं पड़ेगा और दोस्तों दूसरा आप लिख सकते हो क्यालरी अपॉन सेल्सियस और क्यालरी अपॉन क्यालविन कोई इश्यू नहीं है ठीक है बोल दाने ओके दोस्तों और इसका डाइमेंशन फॉर्मूला वो तो सब मैंने आज दिन तक नहीं लिखा कभी भी किसी भी लेक्चर में आपको यह लिखना है दोस्तों चेप्टर टू तकड़ आए ना आपका ज्यार भी का तो फिर अब दोस्तों depends on यह लिखेंगे सर्फ स्टार्टिंग में बूल चुका था मास पर डेल्टा टी पर एंड ओकाद ऑफ मट्रियल मट्रियल के टाइप पर इतने पर डिपेंड करता है ठीक है दोस्तों अब यह जब एबुक की बाते तो मुझे लिखनी पड़ती है दोस्तों मे लेक्षा देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी आयोप सो देखते हैं चला जाओ दोस्तों मेरे पास एक नॉर्मल बात बोल रहा हूं कि टू केजी का का अलुमिनियम का एक ब्लॉक है टू केजी का और उसी के बाजू में एक ब्लॉक से 6 केजी का ठेक है सैं आलूमिनियम का है लेकिन 생 अलूमिनियम का है लेकिन 29 केजी का है वो 6 केजी का है ओक के दुस्तों इसका भी 20 degree Celsius increase करना है दोस्तों तो भी आप मुझे देखके बोल दो देखके बोल पाओगे कि सर इसका टेंपरेचर 20 degree Celsius करना है न और इसका भी same temperature 20 degree Celsius ही मतलब बढ़ाना है तो भी इसको हीट ज्यादा देना पड़ेगा बूल क्यों सर इसका मास ज्यादा है देखो सर बड़ा देख रहा है है और मैं बूली छे किलो का है और दो किलो का है मास ज्यादा है दोस्तों तो इसको मैं हीट दे रहा हूं माले बात एक हाली normal 3000 जूल और इसको मैं हीट प्रोवाइड कर रह है ना हाँ अब दीखना दोस्तों मुझे पता है हीट कापासिटी क्यू बाइड डेल्टा टी थाउजन जूल दिया मैंने इसको टेंपरेचर 20 डिग्री सेल्चेस सेम टेंपरेचर चेंच करने के लिए आपको पता है दोस्तों इसको ज्यादा जूल ज्यादा हीट देना ज्य तो 3000 तक इसको एनरजी देता गया हीट देता गया हां रेट ओफ हीट फ्लो सेम है सेम बर्नर पे उनको गरम करने रखा है इसको भी इसको भी सेम बर्नर पे ताइम इसमें ज्यादा जाएगा इसमें ज्यादा ज्यादा गैस वापरना पड़ेगा इसमें ज्यादा हीट देन पड़ेगा इntव तीन हजार जितना इत देना पड़ेगा इसका हीट का पासिटी सॉरे टू डिगरी चल्सियस टू डिगरी सेल्ट Poland ना लो फिटी गृती कर देता हैं माललों। फिटी है तो सिब्टी कर देता हैं ठीक है टेम्परेचर ओके तो 500 जूल पर डिगरी सेलसियस बहुत मस्त बात बोल रहा हूं द्यान से सुनना तेक Cyrus-style ajit Rip capacity ही 3000 अपॉनदो गें 500 जूल पर डिगरी सेलसियस पर डिगरी सेलसियस ओह ॓ह क्या बात है त件 मतलब समझाओ हम हमने पता ही दा जरी है City 10 इसका ज्यादा है हीट कापसिटी इसका ज्यादा है आप क्या समझ रहे हो लोजिक आप बताओ तो मुझे तरह इसमें क्या समझे आप सर इसमें यह समझे आप नहीं समझे मैं समझाता हूं यह समझे कि इसके टेंपरेचर में इसके टेंपरेचर में एक डिग्री जितना increment करना हो increase करना हो 50 से 51 करना हो तो 500 Joule ही energy लेगा हो 1 degree Celsius के increase होने में वो 500 Joule ही energy लेगा ये ठीक है लेकिन ये जो बड़ा भया है इसका 6 किलो बाला वो दोस्तो 50 से 51 होने में 1 degree Celsius increase करने में temperature में उसको दोस्तो 1500 Joule energy देना पड़ेगा समझ रहा है बात को तू सेम एक डिगरी बढ़ाया तो इसमें 500 Joule में ही उसने एक डिगरी बढ़ा दिया ठीक है इसमें दोस्तों 1 degree Celsius बढ़ाना है तो इसको 1500 Joule देना पड़ेगा 1500 Joule देना पड़ेगा तब जाके बात बनेगी दो डिगरी बढ़ाना है तो इसको 3000 Joule देना पड़ेगा आ गया इसमें 2 degree बढ़ाना है तो 1000 Joule एक डिगरी में 500 तो 2 degree Celsius में कितना 1000 तो 1000 आ गया थीक है दोस्तों तो बात यह है 8 capacity का मतलब एक ही डिगरी Celsius बढ़ाना है फिर भी इसको 1502 और इसमें भी एक ही डिगरी Celsius बढ़ाना है इसको 500 में काम चल जाता है वो माइड उतना डेवलप करने के लिए कि हमें 11 यह सारी चीजे समझ पाए दोस्तों तो यह सारी आप चीजे समझ पा रहे है उसमें आप से एक से लेके दस टंडर का इंवॉल्मेंट है सर नारे कब नहीं आ गए चले आज़िए दूस्तों बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं मान लोगे एक बात है यह अल्यूमिनियम का यह बी अल्यूमिनियम का है अल्यूमिनियम का यह मैं वन केजी कर देता हूँ और ये वन केजी कर देता हूँ ये सिक्स केजी के भी मैं वन वन केजी के टुकड़े कर देता हूँ जो हो रहे हैं सिक्स टुकड़े कर दिया तो ये भी वन केजी हो गया सब वन वन केजी कर देता हूँ थीक एसर, one one kg कर देता हूं अब मैं यह बोल रहा हूं कि यह जो हर एक one kg है one kg है उसका heat capacity कितना होगा oh heat capacity चल उसके लिए एक और करता हूं यह जो heat capacity आया इसका aluminum का, इसका 2 kg वाले का, उसके heat capacity को mass से divide करो, चलो 500 भाई-2 डाइसो जूल पर डिगरी सेल्सिस तो था ये मास आ गया मतलब किलोग्राम किलोग्राम ये एच ह्सी ये एम किस केजी है दो जुपाग अब एंसर करना डाइसो जूल पर किलोग्राम कर डिगरी मनें आरा है कि अध़ मतलब की मतलब की उस aluminum के पास या कोई भी material होता है उसके पास एक ऐसा special special behavior है क्या है वो देख तो देख special property हो उसके पास कि 500 जूल पर किलोग्राम पर डिग्री सेलसियस इसका मतलब क्या समझता है तू सिपके मुझे ईसी एल्यूमिनियम के एक किलोग्राम का टेंप्रेचर एक डिग्री सेलसियस बढ़ाना हो तो ड्यूजू जूल चाहिएगा इसके है इसके जो भी हो इसमें भी एक किलो पे एक डिग्री सेल्सेस बढ़ाना है एक किलो का तो 200 जूल चाहिए और एल्यूमिनियम ही है बाजू में तो उसके भी एक किलो पे तो एक डिग्री सेल्सेस एक किलो ग्राम का एल्यूमिनियम लूँ तो उसका एक डिग्री सेल्सेस बढ़ाने के लिए उ तो दोनों दोस्तों दोनों को गरम करने के लिए कि एकृरी only स्बढ़ाने के-लिए कितना चाईएगा कि दाइसो जूल दोनों को सेंए मिलेका समझ में आ रहा है लेकिन यह ऐसा वन केजी पर हो रहा है वन केजी पर मतलब पूर पढ़ रहे हैं, मतलब कि पर केजी दूनू sitting hight ले रहे हैं, पर केजी, जैसे कि देख, 1 kg मेंडाइसो लिया, 500, 750, 1 kg में डाइसो लिया, 1 kg में डाइसो लिया, तो 6 kg पे कितना लेगा, 6 kg पे कितना लेगा, सब्सक्राइब कितना हीट ले रहा था फंदरासो यहां पर दाइसो और डाइसो पांसो दो केजी पर यूनीट मास पर यूनीट मास पर जो हीट ले रहा है सेम मट्रियल वो सेम ही होता है दोस्तों उसको बोलते उसका स्पेशिफिक हीट कैपसिटि स्पेशल केस है तो फाइनली वन केजी पर जब बात जाती है तो हैं डिया सिप्पेशिफिक हीट कापसिटि है यह क्या हो गया आपका केस specific heat capacity यह खाली specific heat भी बोल दो C से denote करो यहां S से denote करो कोई फरक नहीं परता है बोल यह मज़ा आ रहा है समझ में आ रहा है तो यह clear हो रहा है 1 kg का thought clear हो रहा है तो material का बहुत सारे kg पे जितना भी हो 2 kg 6 kg उस पे heat capacity अलग अलग होता है क्योंकि मास पर डिपेंड करता है लेकिन मैं दी उस थी क्या 1 1 kg की बात करूं यहां तो 1 1 ग्रैम की बात करूं दोस्तों तो उसमें सेम एनरजी देना पड़ेगा वन डिग्री सेल्सेस इंक्रीज करने में समझ में आ रही बात उसका यह special behavior है प्रॉपर्टी उसको specific heat capacity बोलते तो अब हमारी बात हो रही है specific heat capacity thought clear हो रहा है दोस्तो chemistry portion है लेकिन मजा करवा दूँगा tension नहीं लेना specific heat capacity C C का formula आए formula आए यह small changes के लिए आप Q भी लिख सकते हो tension नहीं है दोस्तों तो कभी-कभी Q is equals to mc delta t यह formula सरम बचपन से जब हम पैदा हुए थे तब nurse नहीं बोल दिया था congratulations you have Q is equals to mc delta t delta t को delta theta भी कई-कई denote करते हैं attention नहीं लेना बुलिए how's that how's that चलिए दोस्तों definition clear करते हैं हम क्या होगा heat energy required heat required to raise या तो to change the temperature of 1 kg mass by 1 Kelvin है ना चलिए heat energy required to change gain or loss gain or loss whatever it is required the change the temperature of unit mass 1 kg mass मतलब unit mass by 1 unit या तो unit temperature या तो by 1 degree Celsius और 1 Kelvin दोस्तों clear है clear है एक किलो का मैं mass लेता हूँ जैसे कि 1 kg mass लिया है उसका temperature 1 Kelvin increase करना है दोस्तों तो उसको जो जितना energy देना पड़े मानले 200 दिया तो इसी को उसका क्या बोलते है specific heat capacity बोलते हैं clear है simple दोस्तों यूनिट आप देख लो यूनिट ही मजे का है यूनिट ज्यादा पूछते हैं दोस्तों क्यूंका होगा जूल इसका होगा kilogram degree Celsius या तो जूल kilogram Kelvin या तो calorie upon gram degree Celsius या तो calorie upon gram Kelvin हाँ Kelvin और Celsius तो कहीं कर भी लिख सकता हूं सब सेम होता है सेम होता है ठीक है फिर depends on depends on बुलिए depends on हाँ sir material पर डिपेंड करता है ठेंपरेशर चेंज पर डिपेंड करता है बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है ठीक है बुल हाँ या ना clear है clear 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 okay मैं बोल सकता हूं कि दोस्तों 1 kg पे 1 kg पे किसी भी material का heat capacity fix होता है तो 1 kg पे उनका वेल्यू fix होगा कि इतनी energy लें तो ही वह one degree Celsius temperature increase करेंगे हैंना 1 kg पर फिक्स होता है लिख रहा है यह जी अब आजा दोस्त अब बाते करता हूं अच्छी वाले थोड़ा तुझे नॉलेज देता हूं क्या नॉलेज है मालल यह पानी है ठीक है वन ग्राइम ले एक ग्राम पानी है उसका temperature एक डिग्री Celsius मुझे बढ़ाना है तो दोस्तों मुझे उसको कितना energy देना पड़ेगा तो उसको देना पड़ेगा 4.2 J energy एक ग्राम पे एक डिग्री Celsius बढ़ाने के लिए कितना energy देना पड़ेगा 4.2 J energy है ना तब जाके उसका 1 Kelvin temperature बढ़ेगा दूसरा के से लेग्राम यहाँ लेलेओं कोई एक ग्राम का temperature एक डिग्री Celsius जितना कम करने के लिए कम करने के लिए मैं क्या खरोंगा सर उस water से उस water से 4.2 जुल निकालना पड़ेगा तब जाके इसका temperature एक डिग्री Celsius कम होगा यह अंदर जा रहे है यहाँ पे बाहर निकालना पड़ेगा 4.20 समझ में आ रहा है यह thought process दोस्तों आपको समझ में आई तो आपकी life set है otherwise life set नहीं है बोल clear है clear है clear है दोस्त समझ में आ रहा है जैसे कि मैं बात करूँ copper के टुकड़ेगी एक copper का टुकड़ा है एक gram का है एक gram का है वन ग्राम का है उसका टेंपरेचर वन डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करना हो तो उसे मुझे कितना देना पड़ेगा ओना 0.4 जूल एनर्जी ही देना पड़ेगा बस उतने में गरम भी हो जाएगा एक डिग्री सेल्सियस चेंज भी हो जाएगा दूस्त खाली 0.4 पर और पानी देखो 4.2 पर दोस्तों इसलिए बोलते हैं ना इसलिए बोलते हैं दोस्तों कि copper है ना copper अच्छा conductor है यह क्या हुआ स लेकिन सब देता नहीं है तो copper क्या है रखता नहीं है अच्छा capacitor नहीं लेकिन देता है तो अच्छा conductor है दोस्तों अच्छा conductor है 30 to 50 degree Celsius find the heat required find the heat required to raise the temperature find the heat required to raise the temperature और दोस्तों इसका specific heat water का मुझे पता है 4.2 Joule per gram degree Celsius ठीक है चलो सवाल करते हैं अच्छे वाले मज़ा आएगा आपको आजाओ टेंपरे मास कितना है 100 टेंपरेजर में इंक्रीज कितना है 20 degree Celsius 30 से 50 है न और वाटर का specific heat कितना है जुपाग जुपाग चलो आजब दोस्तों तो एनर्जी कितना चाहिए mc delta t mc delta t m है 100 c है 4.2 delta t है 20 तो दोस्तों आप काट पीट के उड़ा सकते हो सब कुछ उड़ा ना हो तो जुम जुम एट फोर जीरो जीरो जूल क्या बात है सर इतना जूल देना पड़ेंगा इतना जूल देना पड़ेंगा समझ रहा है स्पेसिफिक हिट का मतलब समझ रहा है तो स्पेशल केस में है बूल हाया ना हाया ना क्लियर एक बार स्क्रींशोट ले सवाल लेता हूं दो तीन अच्छे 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 सवाल करवाता हूं अच्छे अच्छे सवाल करवाता हूं इसको एस भी ले सकते हैं एमस डेला टेवी बहुत सारी जगा दिया हुआ है ठीक है चलो तो क़्ूषिन बनाते हैं ट्वैंती ग्रा वातर थू इंक्रीज दी टैंपरेचर कस थू ल्ड लॉस दी टैंपरेचर समस्क्री ना 30 डिग्रिच्छ से हीट रक्वाएड बूली कितना हीट होगा फरीछोगा पूस कर वीडियो अर अपने प्लीज यार मेरे पर डिपेंड मन रहा पुरा चलो आज़ो फटापट Q is equals to mc delta t mass पता है 20 gram delta t पता है minus 20 degree celsius भई 30 से 10 t2 minus t1 t2 minus t1 10 minus 30 मतलब minus 20 ठीक है और water का specific hit आपको पता है दोस्तो 4.2 joule per gram degree celsius चलो फटापट 20 हो गया 4.2 हो गया और minus 20 हो गया 20 यह हो समझ ले 400 into 4.2 8 1680 joule energy minus मतलब कि पानी का temperature मुझे 30 से 10 करना है तो उसमें से 1680 joule ले लेना पड़ेगा ले लेना पड़ेगा सिर तभी जाके मानेगा यह वरना मानेगा नहीं दोस्तों चलो ठीक है एक copper है समझ लो 100 gram है उसका mass उसका temperature decrease हो रहा है decrease करने के लिए from 90 degree celsius to 50 degree celsius और copper का C होता है specific heat होता है 0.4 joule per gram degree celsius ठीक है ओके दोस्तों तो heat energy required heat energy हम उसमें से कितना लेंगे तब यह जाके 50 degree पे आ जाएगा तो mass है 100 c है 0.4 delta t है minus 40 50 minus 50 minus 90 बराबर है सरथ 50 minus 90 यह t1 है यह t2 है clear हो रही है बाते तो मैं आगे बढ़ू दोस्तों आगे बढ़ू ठीक है सर ठीक है है ना जूपाक दस दस गया 1600 जूल minus minus क्यों आ रहा है दूस्तों क्या minus है क्या नहीं दूस्तों उसमें से निकाल रहे हम इतना तब जाके वो ठंडा होगा clear है एक must level वाला sum 300 ml water है अरे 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 सर ml में काल ला दिया आपने तो water का volume दे दिया सर ठीक है water है उसका temperature 30 degree Celsius से 60 degree Celsius करना है to raise the temperature of water 30 ml by from 30 degree Celsius to 60 degree Celsius heat required is heat कितना required होगा चलो करते है ट्राइ करते है क्यों इजी कोस्ट टू mc delta t सर मैं तो पहले में ही फस गया मैं तो पहले में ही फस गया सर पहले में मास कहा है यह तो volume में water का यह तो दोस्तों कारी-करी है चला जा दिखते है कि वोल्यूम दिया है 300 ml मिली लीटर टो दोस्तों density भी ओता है one gram पार अमील पार वोलटर का density क्या होता है one gram पार आमेल तोzeit मास आ मास क्या है वाल्यूम उन्डू रो वाल्यूम कितना है 300 रो कितना है आ roads से देखना हो दोगना है मजा यह आपको mass is equals to चलो volume कितना है 300 ml रो कितना है 1 gram per ml यह ml ml गया तो 300 gram mass आया दोस्तो बात समझना बात clear हो तो प्लीज आप comment box में जरू से लिखेगा कि साथ मजा आया या वो आया जो लिखना हो तो दोस्तो यह हो गया 300 gram C है 4.2 और temperature 30 से 60 हो गया मतलब 30 जुपाक जो एंसर आये दोस्तो शिक्स और बारा इंटो 300 0018 173 37,800 जूल एनर्जी देना पड़ेगा 37,800 जूल एनर्जी देना पड़ेगा बुल डन है दोस्तों बाते क्लियर हो रही है कि नहीं हो रही दोस्तों comment box में बरबूर कुछ लिखना दोस्तों लंबा लंबा कि आपको क्या अच्छा लगा क्या नहीं लगा finally finally दोस्तों हमारे पास एक formula था ऐसा तो कभी-कभी ज़रूर पड़ेगा तो mc hc is equals to mc भी लिख पाते हैं और ms भी लिख पाते हैं ठीक है ठीक है दोस्तों जैसे कि 2 gram का 2 gram water का हीट कापसिटी कितना है हीट कापसिटी ओफ 2 gram water चलो फटा पड़ बोलो 2 gram water का तो सब्सक्राइट c is equals to मास है 2 gram और c कितना है 4.2 Joule मास है 2 gram 4.2 Joule ग्रेम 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 गया 8.4 Joule पर डिग्री सेल्सियस जो पाक दूस्तों तो आप ऐसे एक सी भी फैंड कर सकते हो आपको जब दिया हो और मास दिया हो बुलो how's that दोस्तों ओके बच्छा लोगो ओके चलिए एक दू अच्छा अच्छा कुश्चन कर रहेते हैं फिर लेक्चा फिनिश करते हैं यह एक दू अच्छा अच्छा कुश्चन कर रहे हैं कि दूध आच्छा और बेसे लिए हैं अटिश्ट इस मेंज़ का मतलब तो दोस्तों taken in, heat अंदर जा रही है, कि भी no change in temperature takes place whether heat is taken out or in, ठीक है, and all of the above, कौन सा option right है दूस्तों, specific heat infinite हो, तो कौन सा option right है, heat दे रहा है, heat ले रहा है, कि temperature में change नहीं हो रहा है, या तीनों हो रहा है, चलो बोले दूस्तों, तो मुझे इतना पता दलता है दूस्तों, c is equals to q by m delta t, ठीक है, देखना बहुत मज़ाने बोला है आपको, q is equals to, देखो, delta t is equals to q by, यह हो सकता है, देखो, यह एक करते हैं, आपने रूप जाए, है, c infinite है, मतलब क्या है, बता है आपको दूस्तों, मतलब की, यह delta t 0 होना चाहिए, बोल हा या ना, हा या ना, तो c is equals to 1 by 0, मतलब infinite, समझना बात को, delta t 0 होगा, शायद, delta t 0 होगा, तो ही, यह जो specific hit है, वो infinite होगा, तो मैं बोल सकता हूँ, if specific hit is infinite, then we can say, delta t is 0, तो no change in temperature takes place, no change in temperature, option c is right, ठीक है दोस्तों, ठीक है, यह छोटे-छोटे questions पूछते हैं, दोस्तों, एक्जाम में बच्चों को लगते हैं, क्या है, यार, छोड़, नहीं, यही पूछते हैं दोस्तों, यह देख, नीट 1999 का है, नीट 1990 का है, थर्मल कैपसिटी ओफ 40 ग्राम अल्यूमिनियूम, 40 ग्राम अल्यूमिनियूम है, उसका specific hit यह होता है, और बोलते हैं, थर्मल कैपसिटी फाइंड करो, थर्मल कैपसिटी यार, थर्मल कैपसिटी, हC is equals to MS, ओवियसली सर, यह specific hit है, specific heat का मतलब क्या था, specific heat is equals to, Q by M delta T, Q by M delta T, और Q by delta T को तो हम हC बोलते हैं, थर्मल कैपसिटी, है न यहां तो heat कैपसिटी, ओके सर, तो हC is equals to क्या हो गया, M into S, 40 ग्राम, यह 0.2 कैलरी पर ग्राम कैल्विन, ग्राम ग्राम गया, जुपाक जुपाक, 8 कैलरी पर कैल्विन, ऐसा हो गया, दोस्तों, बोलो, बोलो हाँ या ना, दोस्तों, कैलरी को जूल में पूछा हो, तो भी आप लिख सकते हो, दोस्तों, कैलरी को जूल में पूछा हो, तो आप आराम से बढ़िया लिख सकते हो, 8 into 4.2 Joule per Kelvin 8 into 4.2 8 और ये 32 एंसर आ रहा है Joule per Kelvin Joule per Kelvin clear है clear है clear ये question आपको धोंबर्ग में दे रहा हूँ देख लेना clear हो रही है बाते की नहीं हो रही है screenshot लेक बाल चल ओके दोस्तो last question है lecture 6 बड़ा easy topic था ठीक है न बड़ा easy क्या बड़ा easy concept देखा दो ने है के नहीं chemistry portion है दोस्ती है चला जा chemistry से यसी बच्चे पीछे भागते यार बच्चे यसी भागते हो बहुत प्रहा chemistry भागो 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 दोस्तो बहुत easy subject है दोस्तो बहुत लेकिन समझ के करना पड़ेगा two spears ampegics पे आ जाते रहे two spears made of same substance दो spear बनाए हुए हैं दोस्तो same substance के बने हुए हैं दोस्तो obviously same substance के same substance है मतलब same material के बने हुए है made of same substance मतलब same material के बने हुए है same material है दोस्तो इसका specific hit इसका specific hit same होगा same होगा दोस्तो दोनों का ठेक है इनका जो diameter है उसका ratio दे रखा है diameter d1 by d2 1 by 2 diameter का ratio दे रखा है so their thermal capacity are in ratio उनकी thermal capacity hc1 hc2 दोनों का ratio find करना है दोस्तो इतना information दिया है बहुत easy question है दोस्तो specific hit का उसने बुला है specific hit का और hc का बुला है तो देखो mindset यहां से हो रहा है hc1 by hc2 m into s m into s 1122 हा दोस्तो इसका thermal heat capacity thermal capacity यहां heat capacity होता है mass into specific hit ठीक है सर दोनों का specific hit भी same होगा ठीक है सर अब आ गया volume volume सर spear है spear का volume क्या होता है 4 by 3 pi r cube 4 by 3 pi r cube 4 by 3 4 by 3 pi pi गया r1 by r2 का cube r1 by r2 का cube दोस्तो diameter का ratio है हमको दिया है diameter को क्या बोलते हैं 2 r1 2 r2 ratio है तो इसका भी ratio वही होगा radius का ratio भी 1 by 2 होगा 1 by 2 का cube 1 upon 8 बोलो sir बोलो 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 done है done है answer r i b ठीक है दोस्तों ऐसे अच्छे-च्छे questions के लिए next video देखते रहेगा पूरा आपका thermal properties of matter दोस्तों आपका पूरा concept लियर करोंगा attention नहीं लेना screenshot ले बाबे मिलते next lecture में दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर से comment box में लिको है बहुत मेनत पड़ रही है हाँ चल बाई